हरे Krishna. तो आज बड़ा पवित्र दिन है, भाद्रपद शुक्ल द्वादशी। तो आज के दिन परम भगवान का एक विशेष अवतार हुआ जिसका नाम है त्रिविक्रम और उपेंद्र और भगवान वामन। तो सुंदर स्तुति में जयदेव Goswami कहते हैं, छलयसि विक्रमणे बलियाद्भुत वामन। बोलिए, छलयसि विक्रमणे बलिमाद्भुत पदनख नीरजनित जन पावन, पदनख नीरजनित जन पावन। केशव धृता वामन रूप, केशव धृता, केशव धृता वामन रूप, केशव धृता। जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे। तो जयदेव Goswami सुंदर स्तुति करते हैं ये अपना विक्रम त्रिविक्रम रूप प्रकट करके अद्भुत वामन भगवान छल किए। किसके साथ छल किए? बलि, बलि महाराज के साथ। और परिणाम क्या हुआ? पदनख नीर जन जनित जन पावन, उनके चरणों के नख से जो जल प्रकट हुआ तीनों लोकों को पावन कर दिए, अर्थात गंगा जी के रूप में। तो Srimad Bhagavatam के आठवें स्कंद में मन्वंतरा कथा, भागवत के दस विषय। हरे Krishna प्रभु, सौभाग्य है हमारा आप उपस्थित हैं। Srimad भागवत के आठवें स्कंद में मन्वंतरों का वर्णन है, भागवत के दस विषयों में एक है। तो उसमें अलग-अलग मनु महाराज मन्वंतरों का वर्णन है।
तो आठवें स्कंद के पंद्रहवें अध्याय से तेईसवें अध्याय तक भगवान वामन देव का प्रसंग वर्णन है। तो नौ अध्यायों में बलि और वामन देव का प्रसंग को 45 मिनट में बोलना, आप सुन, आप समझ सकते हैं इसको कितना कॉन्साइज करना पड़ेगा, कंडेंस। तो इसके ऊपर तो प्रभु जैसे कथावाचक सात सात दिन कथा करते हैं, तो आप सब सुने ही होंगे, महाराज श्री और अन्य अन्य प्रवक्ता जो थे। तो समय सीमा को देखते हुए हम संक्षिप्त से संक्षिप्त का चर्चा करेंगे, मुख्य मुख्य प्रसंग। तो शुरुआत ऐसे होती है कि समुद्र मंथन की लीला होने के बाद दो अध्यायों में सुखदेव Goswami सातवें से लेके चौदह चौदहवां मनु तक का एक वर्णन करते हैं दो अध्यायों में, और और कौन मनु आएंगे, अलग अलग मनुओं के बारे में। इसके बाद परीक्षित महाराज के मन में एक प्रश्न होता है, दो प्रश्न होता है। आठवें स्कंद के पंद्रहवें अध्याय में प्रश्न पूछते हैं कि हे भगवान, हे गुरुदेव, भगवान जो अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक परात्पर परमेश्वर परब्रह्म दीनहीन के भांति, भिखारी के भांति, दरिद्र के भांति किसी के पास जाके भीख क्यों मांगे? एक। दूसरा, मांगे तो सही, डोनर को ही बांध क्यों दिए? जिसने डोनेशन दिया, जिसने दान दिया, उसी को ही बांध दिए। ऐसा ना भूतो ना भविष्यति, ऐसा तो कभी सुना नहीं हमने कि इतना बलि को उन्होंने बांध दिया, ऐसा क्यों हुआ? तो इसके उत्तर में फिर प्रसंग शुरू होता है। बलि महाराज सुखदेव Goswami वर्णन करते हैं कि देवासुर संग्राम जो सबसे बड़ा महासंग्राम हुआ था, उस संग्राम के बाद बलि महाराज तो वध ही हो गए थे। इंद्र ने बलि महाराज का वध ही कर दिया था, सारे असुर लोग मारे गए थे। लेकिन दैत्य गुरु शुक्राचार्य की कृपा से बलि महाराज पुनर्जीवित हो गए मृत्यु संजीवनी से। तो बलि महाराज इतने कृतकृत्य हो गए, इतने गदगद हो गए, इतने कृतज्ञ हो गए अपने गुरु महाराज के प्रति कि भृगुवंशी ब्राह्मणों को उन्होंने बहुत सुंदर आवभगत किया, बहुत सेवा पूजा किए, बहुत प्रशंसा किए, बहुत उनकी पूजा किए।
भृगुवंशी ब्राह्मण मतलब शुक्राचार्य आदि। इससे इतना प्रसन्न हो गए बलि महाराज और सारे दैत्य, क्योंकि उनको जीवन दान, जस्ट इमेजिन हमें एक सेकंड चांस मिलता है, जैसे Prabhupada जी लिखे ना सेकंड चांस, हमें एक जीवन दान मिलता है तो हम कितने कृतज्ञ हो जाएंगे जिसने हमें जीवन दान दिया। तो बलि महाराज इतने सुंदर सेवा किए सारे भृगुवंशी ब्राह्मणों को, शुक्राचार्य को आदि को। तो शुक्राचार्य ने फिर एक सुंदर यज्ञ किया जिसका नाम है विश्वजीत यज्ञ। और उस यज्ञ से एक अद्भुत सी चीजें, द्रव्य सब प्रकट हुए। क्या क्या था, सुंदर वर्णन है, सुनिए। सबसे पहले तो कि सोने का रथ निकला उस यज्ञ से, पूरा सोने का रथ था। इस, इस संसार में जो गाड़ियां देखते हैं बीएमडब्ल्यू या मर्सिडीज बेंज, ऐसा कोई नहीं था, सोने का, वो भी 24 carat gold, A to Z, tip top, एकदम सोने का रथ, सोने से बना हुआ। उसके बाद फिर उसमें जो घोड़े जोते थे वो हरे हरे रंग के थे, और जो इंद्र भगवान रथ प्रयोग करते हैं जैसे उनके पास घोड़े, वैसे घोड़े थे। और घोड़े के बाद उस रथ के ऊपर एक ध्वजा था, उस ध्वज, ध्वज में पताका, ध्वज कहते हैं ना पताका, उसमें सिंह का निशान था। और इतना नहीं, बहुत बड़ा कठिन धनुष प्रकट हुआ उसमें से, उस यज्ञ में से, बहुत स्ट्रांग बो, कठिन धनुष, और दो कभी खाली ना होने वाले तरकस, कभी खाली ना होने वाले तरकस, तरकस समझते हैं ना, क्वीवर जिसमें बाण रखते हैं, तो वो, वो प्रकट हुआ और एक दिव्य कवच प्रकट हुआ। ये सब जो है उस यज्ञ से प्रकट हुए। और उसके साथ साथ बलि महाराज के दादा, ग्रैंडफादर कौन है? प्रहलाद महाराज। प्रहलाद महाराज स्वयं प्रकट होके एक कभी ना मुरझाने वाला एक माला, सुंदर माला, जो कभी माने सुबह का माला दोपहर को भी बासी हो जाता है, ऐसा भी ना हो, सुंदर माला प्रकट किए और उन्होंने बलि महाराज को अपने पोते को दिए। और सर्वोपरि यस्य प्रसादात भगवत प्रसादो, देव दैत्य गुरु शुक्राचार्य ने एक दिव्य शंख दिया। और ये सबको धारण करके बलि महाराज निकले युद्ध करने के लिए। उनके पास सब, अब असुर सैन्य सब पुनर्जीवित हो गए और सब, सबकी जो स्फूर्ति प्रेरणा सब जागृत हो गई, क्योंकि राजा ही उठ के खड़े हो गया और युद्ध के लिए तैयार है, तो बाकी सब तो ऐसे ही उतावले हैं।
तो यहाँ इस प्रसंग में एक बहुत सुंदर शिक्षा मिलती है। देखो कि राजा बलि ने ब्राह्मणों को इतना सुंदर उपासना की, ब्राह्मणों को अपने गुरुदेव को पूजा की, जिससे असाध्य भी साध्य हो सकता है। कितना भी मुश्किल कार्य क्यों ना हो, पंगुल लंघायते गिरी यत्कृपा तमहं वंदे श्री गुरुदेव। तो इस प्रसंग में बहुत सुंदर ये वर्णन है कि आचार्य उपासना कितना आवश्यक है प्रत्येक भक्त के लिए। साधक, जिस भक्त को, जिस साधक को इस जीवन में सफलता प्राप्त करना हो तो आचार्य उपासना बहुत आवश्यक है। हमारे परंपरा में हम देखते हैं हमारे सब अपने अपने आध्यात्मिक गुरु, उनके जो हमारे संस्थापक आचार्य परम गुरु, उन्होंने जो हमें मार्गदर्शन दिया है, जिसको उपदेशामृत में कहते हैं सतोवृत्ति। आप पढ़िए कभी उपदेशामृत के सतोवृत्ति के डेफिनेशन में Prabhupada जी सुंदर व्याख्या करते हैं। उसमें कहते हैं, सतोवृत्ति के एक्सप्लेनेशन में Prabhupada कहते हैं कि Krishna भावनामृत आंदोलन में हमने जो नियम बनाए हैं, अगर इस नियम को कोई भी भक्त ठीक तरह से पालन करते हैं तो इसी जीवन में वो सफलता प्राप्त कर सकते हैं। फिर उसको वो व्याख्या करते हैं, प्रत्येक भक्त को सुबह उठना है, मंगल आरती अटेंड करना है, ऐसे लिखे हैं, आप याद आ रहा होगा जब जो लोग एन ओ आई पढ़े हैं, है ना। और सुबह का जो कार्यक्रम है वो सब उत्साहपूर्वक भाग लेना है और जो विधि नियम बताए गए हैं उसको पालन करना है। मैं अंग्रेजी याद नहीं है, नहीं तो एज इट इज पढ़ के आपको सुना देता Prabhupada जी एन ओ आई में क्या लिखे हैं। तो उसको कहते हैं आचार्य उपासना, सतोव्रते, following in the footsteps of previous acharya. तो आचार्यों के चरणों में हमें अनुगमन करना है। तो ये एक बहुत अच्छी शिक्षा है कि बलि महाराज जैसे जिनको एक दूसरा चांस मिला, पुनर्जीवित हो गए और इतना शक्तिशाली हो गए कि त्रिलोक विजयी हो गए, तो गुरु की कृपा से क्या नहीं हो सकता। तो इस प्रकार से सब सज धज के रथ के ऊपर बैठ के अपने धनुष तरकस बाण सब लेके सब सब असुर सैनिकों के साथ सीधा आक्रमण अमरावती। और अमरावती का सुंदर वर्णन है शुकदेव Goswami के। स्वर्ग क्या ब्यूटीफुल दिख रहा है, अरे उनके वहाँ के स्त्रियों का वर्णन है, उनके फूल बगान का बगीचाओं का वर्णन है, ये सब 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 जैसे मानो शुकदेव Goswami अगर उस समय कैमरा होता तो वीडियो ही दिखा देते हैं, वीडियो रिले कर रहे हैं। स्वर्ग का विस्तृत वर्णन है। और इस समय बलि महाराज अपने सारे सैनिकों के साथ पूरा घोड़े हाथी सब सवार होके सब युद्ध के लिए जा रहे हैं। अमरावती भी कोई कम नहीं है, अमरावती के चारों तरफ खाई है, किसी भी राज्य में ऐसे प्रवेश नहीं कर सकते, उसको आक्रमण करने के लिए बहुत मुश्किल होता है। लेकिन बलि महाराज का जो तेज था वो पूरे सीधा निकल पड़े आक्रमण करने के लिए और पूरे अमरावती को घेर गए। चारों तरफ कोलाहल, सब जगह पूरा आक्रमण की शब्द सुनाई दे रहा है, तुमुल कोलाहल के आवाज सुनाई दे रहा है और अंदर सारे देवता जो है अपनी पत्नियों के साथ सब भयभीत हैं। इतने में देवराज इंद्र को खबर मिला कि अटैक हो गया है दुश्मनों से, शत्रुओं से। तो देवराज इंद्र भागे दौड़े अपने गुरु बृहस्पति के पास गए। जब बुद्धि काम नहीं करता है तब गुरुजी याद आते हैं, वो तो स्वाभाविक है। तो जो वो जोर से गए और कहे, गुरु गुरु महाराज, हे बृहस्पति जी, ये कैसा असमय आ गया है। मतलब एक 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 तरफ तो हमने बलि को मार दिया था, वध कर दिया था, पुनर्जीवित होने की तो बात दूर, अपने पूरे बटालियन के साथ, और वो भी जितना भी उनके पास ए के फोर्टी सेवन या जो जो है हथियार अस्त्रों के साथ पूरी तरह से धावा बोल दिए। और इतना कोलाहल, इतना आवाज आ रहा है कि सब हम भयभीत थे। इसका कैसे प्रतिकार कर सकते हैं, आप कुछ उपाय बताइए। इस समय शुक्राचार्य बृहस्पति जो उपदेश देते हैं बड़ा सुंदर, सुनने लायक है। वो कहते हैं, इंद्र कहते हैं बृहस्पति को, बलि ऐसा दिख रहा है जैसे मुख से सारे विश्व को खा जाएंगे, ऐसे बलि प्रभाव भी दिख रहा है। और जीभ से कहते हैं सुखदेव Goswami, जीभ से दसों दिशाओं का चाट जाएंगे, ऐसा बलि प्रतीत हो रहा है। और नेत्रों की ज्वाला से सारे दिशाओं को भस्म कर देंगे। आखिर बलि में इतना प्रभाव, इतना तेज कहाँ से प्रकट होगा? तो इंद्र को समझ में नहीं आ रहा है। देवगुरु बृहस्पति ने कहा, देखो इंद्र, मैं जो कह रहा हूँ सभी देवता लोग ध्यान से सुनो, अभी जो हम कह रहे हैं, समय बड़ा खराब है, है ना, पार्टी बदल गई है, कभी आप शासन करते थे, अभी दूसरा पार्टी। कहते हैं, ये श्लोक में बोल रहा हूँ, अनुवाद कर रहा हूँ, सर्वशक्तिमान भगवान श्री हरि के अलावा बलि को पराभूत करने वाला संसार में कोई नहीं है, तीनों लोक में कोई नहीं है, केवल एक सर्वशक्तिमान भगवान श्री हरि को छोड़ के। इसीलिए तुम या तुम्हारा कोई जो इंद्र चंद्र वरुण आदि कोई भी बलि के सामने टिक भी नहीं सकता। तो गुरुजी करें क्या? भाग जाओ, फ्लैट खाली करके जल्दी से भाग जाओ, और कोई उपाय नहीं है। जो भी तुम्हारे पास अमरावती में two B H K, one B H K, जितना भी घर मकान बिल्डिंग बनाया, और कोई उपाय नहीं, यहाँ से भागने के सिवा और कोई उपाय नहीं है। जान बचाओ, जान बची तो लाखों पाए, उल्टे बुद्धू घर को आए। इसलिए जितना जल्दी है भागो यहाँ से। और कोई गुरुजी भी कुछ नहीं करते, मैं भी भाग रहा हूँ, तुम लोग भी भागो यहाँ से।
और सुनो कैसे भागोगे, अपना वेश बदल के भागना, अदृश्य रूप में, ऐसे लिखा है श्लोक में, अदृश्य रूप में जिसको जैसा वेश, देवता लोग तो वेश बदल सकते हैं ना, तो अपना अपना वेश बदल के भागो। और ये मत पूछो कहाँ भागे, जिधर से रास्ता दिखता है वहाँ से भागो, चाहे बॉम्बे जाओ, पूना जाओ, बेंगलोर जाओ, किधर भी जाओ, लेकिन छुप जाओ। अभी वो समय हमारा है ही नहीं, समय बहुत विपरीत हो गया है। अभी दूसरा पार्टी है, कभी आशीर्वाद कहते, कभी कमल जीत रहा है, जो जहाँ जैसे जो पार्टी जीते उसका सत्ता चल रहा है, तो अभी कम हमारा <laughs> चलेगा भी नहीं। इसलिए सबसे बड़ा उपाय भगवान श्री हरि ही इसको इस संकट से रक्षा कर सकते हैं। तो आप लोग भागो यहाँ से, तो स्वेच्छा अनुसार अपने रूप रूप धारण करके सब भागो, मतलब बिना युद्ध किए, बिना कोई इलेक्शन सिलेक्शन करके सीधा बलि महाराज अमरावती में इंद्र के सिंहासनों पर जाकर बैठ गए सीधा, कोई युद्ध नहीं। ऐसा शंख बजाए थे दरवाजे के सामने, ऐसा शंख बजाए तो मंगल आरती में क्या शंख बजेगा, ऐसा शंख बजाए थे कि सब उठ खड़ के भागे जिसको जहां रास्ता मिला। तो सौ उसके जबरदस्ती तो बैठ गए, लेकिन लेकिन इंद्र पद को प्राप्त करने के लिए क्वालिफिकेशन क्या है? सौ अश्वमेध यज्ञ करना। बेचारा प्रभु घंटी थोड़ा कम करो, मोबाइल को अगर हम क्लास के समय सुनेंगे तो फिर कथा आस्वादन नहीं कर पाएंगे, तो आप लोग शांति से बैठिए। तो सौ अश्वमेध यज्ञ किए, कर, करना चाहिए। तो शुक्राचार्य ने कहा देखो बेटा, जोर जबरदस्ती तो धावा बोल दिए और इंद्र सिंहासन पर बैठ गए, लेकिन योग्यता होनी चाहिए। बिना क्वालिफिकेशन के भक्ति वेदांत भी नहीं कर सकते, तुम ईश्वर का राजा इंद्र क्या बनोगे? तो इसलिए योग्य बनो अपने आप को, राजा बनने के लिए, स्वर्ग के राजा बनने के लिए योग्य बनाओ। क्या योग्यता है कि सौ अश्वमेध यज्ञ करना है। तो सौ अश्वमेध यज्ञ शुरू हो गया। तो सो दूसरे अध्याय में अब थोड़ा सीन चेंज होता है, सीन टू, ठीक है। अपने मन को ले जाइए एक आश्रम में जहां माता अदिति बैठी है और अपने प्रभु जी कश्यप जी ध्यान मग्न थे, जिनको पता भी नहीं कि क्या चल रहा है, इधर घर बार खाली हो गया है, हमारे अर्धांगिनी जी फुटपाथ में मतलब ऐसे ही आ गए हैं रास्ते पे, उनको पूरा ध्यान वगैरह भंग हुआ। और जब वो वापस लौटे, देखे कि आश्रम सूना सूना है। बस बहुत सुंदर वर्णन है Bhagavatam में, ऐसा लग रहा है जैसे कोई बहुत बड़ा विपत्ति आपत्ति आ गई हो। तो कश्यप जी जब लौटे, अदिति माता अदिति, देव माता अदिति मुरझाए हुए बैठे हैं और वो अपने पति को पूजा अर्चना किए, स्वागत किए, जैसे पत्नियां पति की सेवा करते हैं। अभी हम तो नहीं जानते हैं, साधु संत ब्रह्मचारी हैं, आप लोग माता जी लोग जानते हैं। पति की अगवानी किए और चरण धोए, पखारे और बिठाए। तो यहाँ जो सुंदर वर्णन है, संक्षेप में सब कह रहे हैं, विस्तृत तो Bhagavatam में है।
कश्यप जी बहुत सुंदर प्रश्न पूछते हैं कि देखो प्रिय, इस समय ब्राह्मणों के ऊपर कोई बहुत बड़ी विपत्ति आ गई क्या? कई सारे प्रश्न पूछते हैं। गृहस्थ आश्रम में रह के तुम धर्म अर्थ काम का ठीक से पालन नहीं किया क्या? और तो और तुम्हारे पास कोई अतिथि आया है जिसको तुमने सत्कार नहीं किया, एक पानी का ग्लास भी नहीं दिया, क्या हो गया वो? तो तुम इतने मुरझाए क्यों हो और पूरा वातावरण इतना भयावह क्यों दिख रहा है, शांति क्यों फैला हुआ है? तो यहाँ सुंदर वर्णन है कि हमारे घर में या हमारे मंदिर में कोई भी अतिथि आता है तो कम से कम उनको थोड़ा सा मधुर वचन, अगर नींबू पानी शरबत नहीं मिला शिकंजी, तो कम से कम मधुर वचन, हरे Krishna प्रभु जी आइए, हमारा बड़ा अहोभाग्य है, आसन ग्रहण कीजिए, विराजिए, इतना तो कह सकते हैं। अतिथि सत्कार अगर नहीं करेंगे तो कश्यप जी के अनुसार वो सबसे बड़ा अशुभ है। इसके उत्तर में माता अदिति ने कहा, हे तपोधन पति परमेश्वर, आपकी पत्नी हुए मैं, ये सब शिष्टाचार तो हमें पता है, हमने किसी भी अतिथि का असत्कार नहीं किया है, हमारे घर से कोई भी असंतुष्ट होके नहीं गया है और सब प्रकार से मैंने सेवा शुश्रूषा किया है। लेकिन दुख की बात यह है कि हमारे सारे पुत्र और सारे देवताएं अभी गृह शून्य हो गए, श्रीहीन हो गए, राज्य शून्य हो गए और तितर बितर हो गए, यहाँ वहाँ भाग गए। और मेरी हालत तो आप देख रहे हैं, मैं कितना दीनहीन और दुखी हूँ। अपना दुख व्यक्त कर रही थी कि ऐसी स्थिति है। तो कश्यप जी को पूछने लगे, भाई क्या हुआ कि शत्रु, अदिति ने कहा, शत्रुओं ने हमारे ऊपर आक्रमण कर दिया और पूरे अमरावती को घेर गए और अमरावती के सिंहासन पर बैठ गए और बैठ के उन्होंने शासन किया और हम सबको खदेड़ दिए। तो इसीलिए हम दुखी हैं और हमारे जो पुत्र हैं अभी कौन से स्थान पे हैं, एड्रेस नील, पता ही नहीं कहाँ है, कौन से रूप में और कौन से स्थान में है। तो क्या चाहिए फिर? तो वही ऐश्वर्य, धन, श्री फिर से हमें वापस मिल जाए, हमारे शत्रुओं का पराभव हो जाए, हमारे शत्रु नाश हो जाए और फिर से हम स्वर्ग के ऊपर सुखपूर्वक वास करें। इस पर कश्यप जी ने एक चिंता व्यक्त की। बड़ा प्यारा श्लोक है, सुंदर अर्थ है।
हे भगवान, इस संसार में मोह कितना प्रबल है। देखो कश्यप जी कह रहे हैं, संसार में ये जो मोह है कितना प्रबल है। सबको अपनी पड़ी है, मेरा बेटा, मेरा घर, मेरा परिवार, मेरा पति, मेरा संसार, बाकी भाई सब ठीक रहे, बाकी जाए गड्ढे में, जिसको जहाँ जाना चाहे। मतलब ऐसा मोह है। जैसे Prabhupada जी प्राय कटाक्ष करते हैं कि तथाकथित हिंदूवादियों को, जो लोग भगवान की पूजा अर्चना करते हैं और कहते क्या हैं, सुख संपत्ति घर आवे कष्ट मिटे तन का, बोलो कष्ट मिटे, सुख संपत्ति घर आवे हमारे घर में, पड़ोस के घर में भी ना जाए, 476 में आ जाए, 475 में भी ना जाए। मतलब इतना मोह और इतना मैं और मेरापन है। कश्यप जी अदिति के बात को सुन के ये चिंता व्यक्त किए कि ये सब अनित्य संबंध है और इसमें मोह में ये सब पड़े हैं। फिर भी पत्नी ने डिमांड की, पत्नी ने सेवा की, पत्नी का कर्तव्य है, और पत्नी तो वैसे ही बेटर हाफ है, जिसको संस्कृत में कहते हैं अर्धांगिनी, तो उनकी इच्छा को तो पूरा करना ही पड़ेगा। और पतियों को पता है पत्नी की इच्छा को कैसे पूरी करना है। एक प्रभु जी कहते हैं कि मुंबई में, महाराष्ट्र में गणपति की खूब पूजा होती है। गणपति गणपति जी के दो पत्नी है, रिद्धि और सिद्धि। लेकिन आज के संसार में तीसरी पत्नी है जिद्दी। जो चाहिए अगर उसको डिमांड फुलफिल नहीं करेंगे तब तो हरे Krishna. तो पत्नियों की इच्छा को पूरी करना सारे पतियों का कर्तव्य है। तो इस प्रकार से कश्यप जी ने सोचा, मैं ऐसा क्या कहूँ कि इसकी पूजा भी, इसकी इच्छा भी पूरी हो जाए और इसके ऊपर भगवान की कृपा हो जाए। डिजायर है, भौतिक इच्छा है, लेकिन इच्छा भी पूरी हो जाए और भगवत आशीर्वाद भी मिल जाए। तो कश्यप जी ने कहा, देखो प्रिय, सृष्टि के प्रारंभ में ब्रह्मा जी ने मुझे एक व्रत उपदेश किया था। कहा था कि फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष के प्रतिपदा से लेके त्रयोदशी तक बारह दिन, जिसको कहते हैं पयोव्रत, केवल दुग्धहारी ब्रह्मचारी, मतलब दुग्ध पान करके रहना है और कुछ नहीं, छप्पन भोग नहीं, कोई संडे फीस्ट वगैरह कुछ नहीं। प्रतिपदा से लेके त्रयोदशी तक बारह दिन तक दुग्ध पान करना है और दुग्ध पान करके वो व्रत करना है। व्रत का नाम क्या है? पयोव्रत। ये पयोव्रत अगर आप करोगे, तुम करोगी, तो साक्षात अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक परतपर परमेश्वर परब्रह्म श्री भगवान तुम्हारे सामने प्रकट हो जाएंगे और तुम्हारी सभी इच्छाओं को पूर्ण कर देंगे। पति के बात को सुन के अदिति पतिव्रता पत्नी बड़े प्रसन्न हो गई, खुश हो गई। और पूरे विस्तृत वर्णन है इतना सब वर्णन करने के लिए समय नहीं है, लेकिन संक्षेप में कि क्या क्या कैसे कैसे व्रत करना चाहिए, सब कहाँ से क्या लाना है और कैसे कौन से समय भोजन ग्रहण करना है, अर्थात दुग्ध पान करके व्रत कैसे करना है, कितने बजे सुबह उठना है, कौन सा मंत्र का जप करना है, ये सारा सारा डिटेल जो है कश्यप जी ने उनको बताया। और लास्ट में बताया, सुने, ये बड़ा सुंदर श्लोक है, क्योंकि बीच बीच में थोड़ा थोड़ा मुख्य मुख्य श्लोक जो है बोलने से बड़ा प्रेरणा लगता है। कश्यप जी कहते हैं, देखो प्रिय, जो मैंने तुमको विस्तृत रूप से बताया उसमें से एक भी है आप जानते, जंगली बराह ने अपने दाढ़ से मिट्टी को जहां खो देते उस मिट्टी को लाके तुम्हें लेपन करना है। अब जंगली बराह, गांव का शुकर नहीं, उस मिट्टी को कभी कभी देखें जंगली बराह मिट्टी को खो देते, बड़ा शुभ माना जाता है, उस मिट्टी को लेके शरीर पे लेप करना है। भक्तों, इस प्रसंग में मुझे एक बात याद है, जब मीरा रोड मंदिर में पूज्य महाराज श्री ने इस प्रसंग को कथा किए थे तो एक परिवार को संतान नहीं हो रहा। देखो भागवत कितना प्रमाण है, ये तो पंचम पुरुषार्थ देने वाला है, प्रेम भक्ति, उसके साथ साथ आंखों देखी घटना आपको बता रहे हैं। वो पति पत्नी कथा के बाद, पूरे सात दिन कथा के बाद पति पत्नी आए और उन्होंने कहा कि ऐसे बताए महाराज से कोई संतान नहीं है, इतने विवाह हो गए, इतने साल हो गए, कोई संतान नहीं है। अब आप समझ सकते हैं कितना दुख लगता है किसी गृहस्थ को संतान नहीं है तो। तो कथा सुनने के बाद वो दंपति इतना उनको उत्साह और प्रेरणा मिला, क्या हम भी ये कर सकते हैं? महाराज ने कहा कि भागवत अमल पुराण है, प्रमाण है। जैसे जैसे इस प्रसंग में बताया गया है नियमों को, अगर आप ऐसे करोगे तो आप भी फल प्राप्त करोगे। भक्तों विश्वास कीजिए, आज वो गृहस्थ भक्त मीरा रोड मंदिर में कांग्रेगेशन डिवोटी है, कभी आपको मिला देंगे। उन्होंने बिल्कुल वैसे ही किया जैसे भागवत में वर्णन है, क्योंकि गुरु मुख पदों वाक्य महाराज श्री ने कहा है और भागवत प्रमाण, उसको दृढ़ विश्वास है। श्रद्धा किस बात की होती है, देखिए श्रद्धा किसको कहते हैं। विवाह के बारह साल बाद उस दंपति को पुत्र हो गया, क्या करके? पयोव्रत करके, जो बताया गया है Bhagavatam में। इससे हमें समझ सकते हैं कि भागवत केवल एक पोथी मात्र नहीं है, साक्षात भगवान है। इसलिए कश्यप जी कहते हैं क्या, तएव नियमा साक्षात एवे च यतोत्तमः तपोदानम व्रतो यज्ञम येन तुष्यन्ति अधोक्षज। वही तप नियम है, वही उत्तम यम है, वो वास्तव में तपस्या है, वही दान है, वही व्रत है, वही यज्ञ है जिससे अधोक्षज प्रसन्न हो जाते हैं।
देख रहे हैं ना? तो कश्यप जी कह रहे हैं वही तपस्या, दान, जप सब कुछ सही है जिसे अधोक्षज प्रसन्न हो जाते हैं। इस, इस श्लोक की टीका में विश्वनाथ चक्रवर्ती पाद कहते हैं, ईश्वर तर्पणम बिना सर्वम एव विफलम इति दिग्दर्शन दिग्दर्शने ना आह तो एव इति। जो भी हम जप तप कर्म आदि करते हैं, एक दिग्दर्शन दे रहे हैं कश्यप जी अपने प्रिय अदिति को, प्रिय अदिति को, कि इसको भगवत समर्पित करने से ही इसका सफलता होता है। हाँ, यहाँ रुके नहीं, अंतिम श्लोक में कहते हैं तस्मात् एतद् व्रतम भद्रे प्रयता श्रद्धया चर। इस शब्द को ध्यान दीजिए, श्रद्धया। हे प्रिय, ये जो मैंने व्रत बताया बारह दिन का, नाम क्या है? पयोव्रत। इसको अगर तुम श्रद्धापूर्वक, कोई भी व्रत जो है जो हम करते हैं, अगर श्रद्धापूर्वक करते हैं तो कहते हैं भगवान परितुष्ट परितुष्टस्ते वरनाशु विधास्यति, भगवान साक्षात प्रसन्न होंगे। तो हम सबके लिए भी एक बहुत बड़ा कार्य है कि श्रद्धा से इसको हम करें, चाहे वो माधव तिथि हो, एकादशी व्रत हो, वामन द्वादशी हो, श्री राम नवमी हो। क्योंकि देखिए शास्त्र कहता है अदृढ़म च हतो ज्ञानम प्रमादेनो हतो श्रुतम संदिग्धो ही हतो मंत्र व्यग्रचितो हतो जप। महात्म्य, Bhagavad महात्म्य। अगर ज्ञान टिकता नहीं है तो वो ज्ञान कोरा ज्ञान है, अभ्यास नहीं करते हैं, उसको सुनते हैं और इस कान से लेके इस कान से छोड़ देते हैं, तो फिर वो ऐसे ही रहेगा। तो अदृढ़म च हतो ज्ञानम, फिर प्रमादेन हतो श्रुतम। श्रवण करने के लिए बैठे और मन चला गया मुंबई, या तो अपने घर में, या कहीं पूरा परिक्रमा कर लिया, तो फिर जो भी सुनेंगे वो सुन नहीं पाएंगे। हतो क्या प्रमादेन हतो श्रुतम। और सुनते समय अगर हम मोबाइल देखते रहे, फेसबुक व्हाट्सअप चेक करते रहे और भी कुछ करते रहे, तो फिर कुछ भी सुन नहीं पाएंगे। और प्रमादेन हतो श्रुतम संदिग्धो ही हतो मंत्र। ये क्या हरे Krishna हरे Krishna हरे Krishna हरे Krishna हरे Krshna करते रहते हैं, इससे क्या लाभ हो रहा है? बारह साल पंद्रह साल हो गया जप करते करते उंगली घिस गई, माला भी काला पड़ गया, कुछ लाभ हुआ इससे? अगर मन में ये संशय हो गया कि क्या और कोई मंत्र नहीं है क्या, वो भी इतना बड़ा मंत्र है, छोटा सा कुछ होना चाहिए, एकदम सोलह अक्षरी मंत्र बोलते बोलते दम निकल जाता है। अगर मंत्र में डाउट हुआ तो काम नहीं करेगा। संदिग्धो ही हतो मंत्र।
और व्यग्रचितो हतो जप, जप करते समय अगर हम बेस्ट ऑफ द प्लानिंग करने लगे, जनरली करते ही हैं हम सब, हमारी भी हालत ऐसे ही है। जप करते समय अगर चित्त व्यग्र हुआ कि हम व्हाट टू डू टुडे करते रहेंगे तो फिर जप का फल नहीं मिलेगा, मिलेगा इतना नहीं मिलेगा। तो श्रद्धा की बहुत आवश्यकता है। ये सुनने के बाद अदिति बड़ी प्रसन्न हो गई और श्रद्धा से सारे व्रतों को करने लगी। और कैसे करने लगी? अदिति का एक बहुत बड़ा गुण था, देखिए, बुद्धि को सारथी बनाकर, मन को लगाम बनाकर, बुद्धि को सारथी बनाकर, मन को लगाम, मन की लगाम को पकड़कर, अपने इंद्रियों की घोड़ों को संयम कर अदिति ने दृढ़ता से पयोव्रत की। व्रत भी कैसा होता है देखिए, एकादशी व्रत है, रामनवमी है, जन्माष्टमी है। कल किसी ने फोन किया, प्रभु जी आप फोन नहीं उठा रहे हैं। मैंने कहा प्रभु जी क्षमा कीजिए, आज एकादशी है। गुरु जी ने हमें कहा था एकादशी माधव तिथि के दिन फोन को फेंक देना, उसके बाद जाके भगवान मिलेंगे, ऐसे नहीं मिलते हैं। और सुबह के समय नौ बजे तक, महाराज से कथा से सुने थे, सुबह के समय नौ बजे तक फोन के गले को दबा के ही जब जब तब साधना करना। भगवान क्या इतने पीछे, इतने आसान है कि घर के पीछे ही मिल जाएंगे? तो महाराज से सुना था, इसलिए हम आपको बारह बजे के बाद ही मिलते हैं। जो भी फ़ोन करेंगे अब एकादशी के दिन बारह, जब जब तक हमारा संकल्प पूरा नहीं होता है कुछ नहीं होगा। उससे पहले ही हम प्री प्लान कर देते हैं क्या क्या करना है, और अपने के असिस्टेंट रखते हैं, बड़ा फ़ोन उठा लेना, कुछ मैसेज हो तो जल्दी बता देना, ठीक है। तो भक्तों देखिए, अदिति से हमें सीखते हैं कि व्रत करते समय अगर दृढ़ता नहीं होगी ना तो सफलता नहीं मिलेगी। और ये भी करेंगे वो भी करेंगे तो दस चीज़ करेंगे तो कुछ फल नहीं मिलेगा। तो अदिति इस प्रकार दृढ़ लग्न से, दृढ़ मन से वो व्रत करने लगी। और इस व्रत के प्रभाव से क्या हुआ, बारह दिन के बाद साक्षात शंख चक्र गदा पद्मधारी और सुंदर मेघ श्यामल वर्ण के रूप में पीताम्बरधारी साक्षात श्री भगवान श्री हरि विष्णु अदिति के सामने प्रकट हो गए। और जैसे ही अदिति के सामने प्रकट हो गए, अदिति तो इतना व्याकुल हो गई, कंठ गदगद हो गया, आंखों से अश्रु बहने लगे, अष्टसात्विक भाग प्रकट प्रकट होने लगे, साक्षात भगवान को देख के और स्तुतियां करने लगी। स्तुतियां क्या था, वो भगवान के नाम ही उच्चारण कर रही थी। अदिति ने जो भगवान की स्तुति की, भगवान के अलग अलग नाम ही हो। और ठीक वैसे ही ब्रह्मा जी ने जो भगवान की, भगवान जब वामन देव प्रकट हुए, ब्रह्मा जी ने भी स्तुति की जो अलग अलग भगवान के नाम ही है। स्तुति में भगवान के नाम ही चरो भर भरपूर है। जैसे हम जगन्नाथपुरी में देखते हैं, उड़ीसा में प्राय भक्त लोग भगवान जगन्नाथ की स्तुति करते हैं और जगन्नाथ की स्तुति में वो भगवान जगन्नाथ के ही अलग-अलग नाम बोलते रहते हैं। चतुर्भुज जगन्नाथ कंठ शोभित कौस्तुभम पद्मनाभ देव गर्भ चंद्र सूर्यो विलोकनम जगन्नाथ लोकनाथ नीलाद्रिसह परहरि दीनबंधु दया सिंधु कृपालु जन रक्षक। जगन्नाथ जी के 1000 नाम हैं। स्तुति करते हैं और भगवान के अलग-अलग नाम ही उसमें गुणगान होता है। तो अदिति ने जो भगवान की स्तुति की, जो ब्रह्मा जी ने भगवान देव वामन देव की स्तुति की, वो नाम संकीर्तन ही था। इससे भगवान इतने प्रसन्न हो गए प्रकट होके। फिर शुकदेव Goswami कहते हैं, भगवान अपने पिता कश्यप और माता अदिति के देखते देखते, सबके सामने देखते देखते वो चतुर्भुज रूप कहाँ प्रकट हो गया। और सुंदर एक छोटा सा बौना, जिसको संस्कृत में कहते हैं बामन, छोटे छोटे चरण, छोटे छोटे हाथ, छोटे छोटे, सब कुछ छोटे छोटे, एवरीथिंग is छोटे छोटे, छोटा सा बामन रूप में प्रकट हो गए सबके सामने देखते देखते। वास्तव में इस रूप में, इस अवतार में भगवान कभी-कभी खंबा फाड़ के प्रकट होते हैं, तो क्या बन जाते हैं? बोलिए जोर से, नरसिंह। लेकिन इस अवतार में वीर्य से प्रकट होते हैं। कश्यप जी ने, भगवान कश्यप जी के अंतःकरण में आए। कश्यप जी ने अपना पूर्व संचित अमोघ वीर्य को वीर्याधान किए, गर्भाधान किए अदिति के गर्भ में, और तब भगवान प्रकट हुए। तो किसी भी माध्यम से भगवान प्रकट हो सकते हैं। तो इस प्रकार से भगवान प्रकट हुए। तो अदिति माता प्रार्थना करने लगी, तो भगवान के, भगवान कहते हैं मैं सब जानता हूँ, तुम्हारा क्या दुख कष्ट है सब मैं जानता हूँ, लेकिन समय विपरीत है। भगवान भी हाथ ऊपर उठा दिया, अब क्या करे बताओ। अदिति ने इतना व्रत करके भगवान को बोला है। भगवान ने कहा समय विपरीत है, परंतु देवी वे असुर सेनापति इस समय जीते नहीं जा सकते। बलि इतना तेज प्रभाव है, उसको जीतना असंभव है। ऐसा नहीं कह रहे हैं भगवान मैं नहीं जीत सकता, लेकिन भगवान बलि को क्यों, बलि तो उनका भक्त है ना, भगवान कह रहे हैं बलि को जीतना असंभव है।
इस समय। तो आपकी जो इच्छा लेकिन पूरी होगी, ऐसा मेरा निश्चय है। भगवान करे ऐसा मेरा निश्चय है, मतलब बलि को कोई जीत नहीं सकता, भगवान की इच्छा है, क्योंकि ईश्वर और ब्राह्मण उसके साथ हैं। जिस व्यक्ति के साथ ईश्वर और ब्राह्मण, विप्र धर्म च्युताश्रय, याद आ रहा है भीष्म स्तुति, विप्र धर्म च्युताश्रय जिसने किया है उसको कभी भी कोई पराभूत नहीं कर सकता। तो इसलिए लड़ाई झगड़ा तो भूल जाओ, लड़ाई झगड़ा करने की बस की बात नहीं है। अभी पार्टी दूसरा पार्टी है अभी, तो इसलिए कुछ और उपाय करते हैं जिससे ये तुम्हारी इच्छा पूरी होगी। तो इस प्रकार से ब्रह्मा जी ने भी बहुत स्तुति किया। तो भगवान वामन देव के रूप में प्रकट होते हैं। वामन देव के रूप में प्रकट होके भगवान की अंग कांति से प्रजापति कश्यप का अंधकार घर नष्ट हो गया। उस समय दिशाएं निर्मल हो गई। देखिए आज का दिन, आज का इसी शुभ दिन, शुभ मुहूर्त का वर्णन सुनिए। जब भगवान प्रकट होते हैं, कहते हैं कि समस्त दिशाएं निर्मल हो गई, नदी और सरोवरों के जल स्वच्छ स्वच्छ हो गए, सभी प्रजा के हृदय अपने आप ही स्पॉन्टेनियसली ऑटोमेटिकली निर्मल साफ हो गए। जैसे जन्माष्टमी रामनवमी के दिन भक्त लोग सुबह सुबह बड़े भोर उठ जाते हैं और सबका मन निर्मल हो जाता है, ऐसे हो गया। सभी ऋतुएं, छह के छह ऋतु याद है ना सबके छह, छह के छह ऋतु, जिसको भी याद होगा, छह के छह ऋतु एक साथ प्रकट हो गए, एक साथ, चाहे वो कोई भी ऋतु हो। और स्वर्गलोक, अंतरिक्ष, पृथ्वी, देवता, गो, द्विज, ब्राह्मण, इस सभी के सब हृदय खुशी के संचार होगा। और जिस समय भगवान ने जन्म ग्रहण किया, बिल्कुल ठीक जिस समय भगवान ने जन्म ग्रहण किया, भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष के द्वादशी का दिन था, अभिजीत मुहूर्त था, श्रवण नक्षत्र था, और इस सभी नक्षत्र तारे भगवान के जन्म को मंगलमय सूचित करने के लिए अपने आप फिट हो गए, एडजस्ट हो गए, अपने आप सब सेट हो गए। इसीलिए प्यारे भक्तों, भागवत प्रमाण है इस द्वादशी को विजया द्वादशी कहते हैं। क्या कहते हैं? जोर से बोलो, विजया द्वादशी। बोलो विजया द्वादशी महोत्सव की, जिस दिन भगवान वामन देव प्रकट हुए। इस प्रकार भगवान वामन देव प्रकट होने के बाद सभी जो देवी देवताएं प्रकट हो गए। और ये विस्तृत वर्णन है, मैं थोड़ा और फास्ट कर रहा हूँ कि कौन क्या गिफ्ट दिए, ये सब आप सुने ही हैं, कथा सुने हैं। साक्षात सविता, हमको गुरु महाराज ने गायत्री मंत्र दिया, लेकिन साक्षात सविता वामन भगवान को गायत्री मंत्र दिए। देवगुरु बृहस्पति ने जनेऊ दिया, और ऐसे ऐसे अपने पिताजी ने दिया, और आ, आ, भिक्षा पात्र दिए। फिर लास्ट में अन्नपूर्णा देवी जगत जननी भगवती माता जगदम्बे, बोलो जय माता जी की, उन्होंने भिक्षा दिया। पहला डोनेशन, पहली भिक्षा अन्नपूर्णा देवी माता दुर्गा ने दिया। इसलिए इस प्रकार से पूरे सज धज के भगवान वामन देव निकले नर्मदा नदी के तट पे। नर्मदा नदी के तट पे भृगुकुच्छ नामक बड़ा सुंदर स्थान है। यहाँ तो वर्णन नहीं है, टीकाओं में शायद वर्णन होगा। ये जो वर्णन है इस मध्य प्रदेश के नर्मदा नदी या स्वर्ग के नर्मदा नदी, स्वर्ग के नर्म स्वर्ग के ना स्वर्ग के नर्मदा नदी के तट में बलि महाराज यज्ञ कर रहे थे। तो यहाँ लिखा है भृगुकुच्छ नामक एक बड़ा सुंदर स्थान था जहाँ बामन बलि महाराज यज्ञ कर रहे थे, सत अश्वमेध यज्ञ। और जैसे ही भगवान वामन देव वहाँ सुंदर बौने के रूप में प्रकट हुए, इतना करोड़ों सूर्य एक साथ जैसे प्रकट हो गए, वहाँ जितने भी सब ऋतिज, ब्राह्मण, यजमान, साक्षात बलि महाराज, देव, रुस जो भी थे वहाँ सबकी तेज को छीन लिए, सब निस्तेज हो गए एक तरफ से। कहाँ से इतना तेज आ रहा है, सब लोग एक टक से देख रहे हैं, एक तरफ एक तरफ से सुंदर। आप जरा मन की आंखों से देखिए, भगवान वामन देव सुंदर छतरी लेके जटाधारी और सुंदर वो मृग चर्म लिए हुए, रुद्राक्ष धारण किए हुए, सुंदर कमंडल लिए हुए प्रकट हो रहे हैं और सारे तेज को वो छीन लेते हैं। भगवान बा, बोलो बा, भगवान वामन देव की। तो वामन देव इस स्थान पर प्रकट होते हैं और बलि महाराज स्वयं फिर उनकी स्वागत करते हैं। स्वागत करके बहुत सुंदर ग्रैंड रिसेप्शन। अरे दादा किस पोते किसके हैं जरा सोचो ना, प्रहलाद महाराज के, ऐसे कोई से असुर नहीं है ना, प्रहलाद महाराज के पोते हैं तो महान भक्त तो होंगे ही। विरोचन पुत्र, देवताओं के कहने पर जिसने अपने आयु को भी दे दिया है विरोचन, इनके वंश में ऐसा कौन नहीं है। भगवान वामन है तो श्लोक के ऊपर श्लोक के ऊपर श्लोक के ऊपर गुणगान करते हैं। कहते हैं आपके वंश में हिरण्याक्ष ऐसा असुर पैदा हुआ, ऐसा राक्षस पैदा हुआ कि आज तक मैंने जितना भी युद्ध किया हिरण्याक्ष के समान किसने युद्ध नहीं किया। आज तक मुझे जब हिरण्याक्ष का याद आती है तो मैं भी थोड़ा सा अपने आप को हर्षोल्लित हो जाता हूँ कि ऐसा जोड़ जोड़ी कोई नहीं मिला गदा युद्ध में। ऐसा करके भगवान वामन देव बहुत गुणगान करते हैं अपने वंश के। फिर हम कथा सुनते हैं, जानते हैं कि बलि महाराज ने संकल्प किया त्रिपाद भूमि देने के लिए, और फिर बलि शुक्राचार्य ने मना किया। जब शुक्राचार्य ने मना किया, इसमें सुंदर एक वर्णन, एक श्लोक है, इसको थोड़ा सा हम टच करते हैं। शुक्राचार्य शुक्र नीति कहते हैं, बड़ा सुंदर श्लोक है, सारे गृहस्थों को ये सुनना चाहिए, विशेष करके शुक्र नीति कहते हैं। देखो बलि, सभी गृहस्थों को अपने धन को पांच भाग में विभाजित करना चाहिए। ऐसा नहीं कि जो भी आया बस डोनेशन रिसीट फाड़ दो, ऐसे तो हर बार आ जाएंगे। अभी भद्र पूर्णिमा आ जाएंगे, जन्माष्टमी आ जाएंगे, Gita मैराथन आ जाएंगे, कितना देते रहोगे, भाई कंगाल हो जाएंगे। तुम्हारा अपना घर परिवार है कि नहीं? सभी गृहस्थों को अपने धन को पांच भाग में विभाजित करना चाहिए। धर्माय, धन को धर्म के लिए, कुछ धर्म के लिए रखो, सारा ही डोनेशन दे दोगे तो एटीएम खाली हो जाएगा। दूसरा यशे, कुछ यश के लिए। तीसरा अर्थाय, जिस अर्थ को तुम रखते हो उससे ही तुम मुनाफा करोगे, डबल इनकम करोगे। भाई कोई इन्वेस्ट करेगा तब ना उसको इनकम बढ़ेगा। अर्थाय, तो चौथा कामाय, कुछ अपने भोग के लिए, अपने लिए भी कुछ जरूरत होती है उसके लिए। पांचवा स्वजनाय, अपने स्वजन के लिए, परिवार के लिए। तो ऐसे धन को पांच भाग में विभाजित करके तब कुछ मिल बचा कुचा रहेगा तब हरे Krishna वालों को दे देना। ऐसा नहीं कि सारा एक एकदम दे दोगे तो फिर घर संसार चलेगा कैसे? ये शुक्र नीति है, ध्यान रखिए, ये परम धर्म नहीं है, ये शुक्र नीति है। परम धर्म तो है यतो भक्तिर अधोक्षजे, वो भगवान सबकी खैर करते हैं। इसके बाद बलि महाराज कहते हैं लेकिन मैंने तो प्रॉमिस कर दिया है, मैंने संकल्प कर दिया है, मैं अभी अपने बात से मुकर नहीं सकता, मेरे वंश में ऐसा कोई नहीं है जो वचनबद्ध हो जाए। रघुकुल रीति सदा चली आई, वचन न जाई। तो अभी भी शुक्राचार्य उनको नीति सिखाते हैं, कहाँ कहाँ झूठ बोल सकते हैं। सुन लो, कान खोल के सुन लो। बलि महाराज को कहते हैं कहाँ कहाँ झूठ बोल सकते हैं। तुमने कहा कि वचन दिया है ना, वचन को तोड़ दो, असत्य कहाँ कहाँ बोल सकते हैं। स्त्रीषु, स्त्रियों के सामने झूठ, माता जी क्षमा कीजिए, ये Bhagavad का श्लोक है, प्लीज। स्त्रीषु, स्त्रियों के सामने असत्य बोल सकते हैं। नर्म, मजाक में असत्य बोल सकते हैं, हास्य परिहास में मजाक में थोड़ा असत्य बोल सकते हैं। विवाह है तो शादी ब्याह में अगर अगर कहीं घटसूत्र करना हो तो थोड़ा सा झूठ बोल सकते हैं। लड़का क्या कर रहा है, इंजीनियर है, देखे तो साइकिल मार डाला है, बताओ, वो भी एक इंजीनियर ही है ना, वो बीटेक भी नहीं है बल, बल्कि वो भी साइकिल इंजीनियर है। लड़का क्या है ना, इंजीनियर है। विवाह है, वृत्ति, अपना जीविका निर्वाह के लिए असत्य कर सकते हैं। प्राण संकट है, अपना प्राण अगर संकट में आ गया, जीवन मर, मरने की नौबत आ गई तो भी झूठ बोल सकते हैं। गो ब्राह्मणार्थे, गाय और ब्राह्मण की रक्षा करने के लिए झूठ बोल सकते हैं। और कहते हैं हिंसाय, आपके सामने किसकी हिंसा हो रही है, धर्म की अवहेलना हो रही है, उसको रक्षा करने के लिए थोड़ा बहुत झूठ बोल सकते हैं। ये शुक्राचार्य Bhagavad श्लोक में कहते हैं। इसलिए सबको छूट दी गई है थोड़ा बहुत, ठीक है। इतना कहने पर भी, इतना कहने पर भी, इतना कहने पर भी बलि महाराज अपने वचन से टिके नहीं, उन्होंने भगवान को दान दिया।
सब कुछ देने के बाद आप सब जानते हैं प्रसंग, फास्ट फॉरवर्ड कर रहे हैं दो मिनट में, कि भगवान ने बलि महाराज को बांध दिया। बताइए आज तक ऐसा कोई व्यक्ति हुआ है जिसने ग्यारह हजार रुपया, ग्यारह हजार रुपया दिया है भोजन अपने जो होता है ना अन्नकूट सेवा, डोनर को ही इधर लाके बांधो इसको, बांधो इसको, तो कभी ये दूसरी बार देगा पत्थर फेंकेगा। हाँ, लेकिन सुनिए आज के दिन बलि महाराज जैसे सुंदर आत्मनिवेदन जैसे व्यक्ति हुए हैं, ऐसे ही सबके डोनर नाम नहीं लेते हैं। बलि महाराज जैसा दानी न भूतो न भविष्यति, बांध दिया गया उनको, वरुण पास में बांध दिया गया, फिर भी बलि महाराज, आपने वो पिक्चर देखा है ना, नम्र भाव से ऐसे झुके हुए रह रहे हैं। और अंत में ब्रह्मा जी, विंध्यावली भी बोली, लास्ट में ब्रह्मा जी ने कहा अरे बहुत हो गया प्रभु जी, भगवान आप ऐसा मत कीजिए। अरे आप Gita में कहते हैं पत्रंग पुष्पंग फलम, थोड़ा सा कोई देता है तो आप उसको छप्पर फाड़ कर देते हैं कि दोबारा मांगने को नहीं पड़ती है, और इसने सब कुछ दे दिया, डोनर को ही आपने बांध दिया, ये ठीक नहीं है। भगवान क्या सुंदर वाक्य कहते हैं, भागवत प्रमाण है भक्तों, कहते हैं मैं जिसके ऊपर कृपा करता हूँ उसका सबसे पहले तो उसका एटीएम छीन लेता हूँ, सबसे पहला उसका बैंक बैलेंस ले लेता हूँ, उसका धन छीन लेता हूँ, उसके पद भी छीन लेता हूँ, उसके सब जगह तिरस्कार होता है। उसके बाद वो फुल्ली सरेंडर, मानस देह गेह जो किछु मरो नंद किशोरो, ऐसे शरणागत होता है। सबसे पहले ये कहते हैं। दूसरा कहते हैं इस संसार, भगवान की बाकी सुनिए, इस संसार में मनुष्य जन्म मिला बहुत कठिन है, बहुत ही कठिन है। मनुष्य जन्म प्राप्त करके भी, ये, ये जो वाक्य जरा कान खोल के सुनिए, मनुष्य जन्म प्राप्त करके भी किसने अगर जन्म ऐश्वर्य सुत श्री भी हाई वर्थ, पढ़ा लिखा है, विद्वान है, सुंदर है, धन धान्य से परिपूर्ण है, मनुष्य जन्म में फिर भी घमंड नहीं हुआ है, मेरी कृपा है, समझ लेना, ये मेरी विशेष कृपा है उस व्यक्ति के ऊपर। इतना सब उपलब्धियों को प्राप्त करने के बाद भी उसमें अहंकार नहीं है। भगवान वामन देव कहती हैं विशेष कृपा है मेरी। और ये बलि, ब्रह्मा जी को कहते हैं ये बलि जानते हो इसके बारे में, ये दानव और दैत्यों के वंश को, कीर्ति को बढ़ाने वाला है, इसका धन छीन लिया गया, राजपद अलग कर दिया गया, भाई बंधु उससे विरोध हो गए, शत्रु ने उसको बांध दिया, इतनी यातनाएं भोगने पड़े। अरे और तो और गुरु ने श्राप दे दिया, तुम नरक जाओगे, गुरु के वाक्य को अवज्ञा करते हो, नरक जाओगे। गुरु ने श्राप दे दिया, इससे ज्यादा और क्या कहूं, मैंने इसके साथ छल किया, कपट किया, मैंने इसके साथ चीटिंग किया, आज पूरे दुनिया के लोग जाएंगे मैं चीटिंग भगवान हूं, मैंने इसके साथ छल किया, धोखा किया, फिर भी इसने मेरे साथ छल नहीं किया।
अभी भी नम्र होके देखो, हाथ जोड़ के मेरे सामने सिर झुका के सत्य को पालन कर रहा है और आदेश को पालन कर रहा है। एक ऊ भी नहीं बोला है, ए, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, ऐसा बोला भी नहीं, और नम्रता से वो सब स्वीकार कर रहा है। इसलिए जानते हो इसको, हे ब्रह्मा जी आप कह रहे हो ना, इसको क्या मैं दे रहा हूं? अरे देवता लोग भी तरसते हैं, जो सारे देव गंधर्व जिसको तरसते हैं, ऐसा धन संपदा सुतल लोक में इसको प्रदान कर रहा हूं जो कभी कोई प्राप्त नहीं कर सकता। और तो सुनिए, इसका डोर कीपर वॉचमैन मैं रहूंगा, सारा चतुर्भुज में आयुध लेके मैं इसके द्वारपाल बन के रहूंगा। इतना नहीं, buy one get one free, इसके अलावा सावरणी मनवंतर में ये इंद्र बनेगा। माय गॉड, क्या सुंदर वरदान है। सावर्णी मनवंतर में, अगले मनवंतर में यही इंद्र बनेंगे। तो इस प्रकार से आज बड़ा पावन दिन है। भगवान वामन देव प्रकट होके अपने शुद्ध भक्त बलि के भक्ति की पराकाष्ठा दिखाए। नवधा भक्ति में सर्वश्रेष्ठ आत्मनिवेदन बलि महाराज ने प्रकट कराए। तो प्रार्थना करते हैं कि आज के दिन बलि महाराज के एक zero point zero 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 one percent भी शरणागति आत्मनिवेदन हमें अगर प्राप्त हो, तो बड़ा सौभाग्य की बात है। यह कह के आज हम ये कथा को विराम देते हैं। बोलिए ग्रंथराज श्रीमद् भागवत महापुराण की, भगवान वामन देव की, दैत्यराज बलि महाराज की, जगत गुरु Srila Prabhupada की, निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल। धन्यवाद। हरि।